दोस्तों क्या आपने कभी सोचा है कि जमीन पर खड़ी ये एरोपलेन कैसे हवा में उड़ने लगती है दरसल प्लेन में जेट इंजन लगा हो होता है जिसे प्रोपेलर कहते है प्रोपेलर का काम प्लेन को हवा में धकेलने का होता है जब प्लेन हवा में होती है तो प्रोपेलर द्वारा हवा को एक्जोस्ट किया जाता है और एक्जोस्ट किये हवा को पीछे प्रोपेलर द्वारा छोड़ दिया जाता है जिसे एक थ्रश्ट पैदा होती है और प्लेन को हवा में धकेलने लगती है अब बात यह है कि प्लेन से हवा में कैसे जाती है एरोप्लेन को हवा में लाने के लिए पहले रनवे पर उसे तीन से चार किलोमेटर दोड़ाया जाता है और प्लेन को हवा में उड़ाने के काम इस पर लगे पतवार का होता है जिसे एरफोईल कहा जाता है एरफोईल को इस तरह से बनाया गया है कि ज पीचे के मुकाबले उपर वाले सर्फेस को जादा दूरी तै करनी पड़ती है और इससे प्लेन में लगे विंक्स में लिफ्ट पैदा होती है और एरो प्लेन को हवा में उड़ा दती है दोस्तों को वीडियो इंफेमेटिव लगाओ तो वीडियो को लाइक कर दीजे और चै